किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। अधिकतर क्षेत्रों में सरसों की फसल में फूल निकलना प्रारंभ हो चुके हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सरसों में जब फूल आना प्रारंभ होते हैं उस समय कौन सी गलतियां हैं जो अधिकतर किसान भाई करते हैं, किन बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए जिससे सरसों में फल फूलों का विकास बेहतर तरीके से हो, ज़्यादा फलियाँ आए, दाना भराव बेहतर तरीके से हो और अंत में सरसों की पैदावार हमें ज़्यादा निकले। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में घंटे के निशान को भी ज़रूर दबाइए जिससे हम आगे कोई भी नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जानकारी पहुंच जाए। किसान भाइयों, सरसों एक तेल वर्गीय फसल है। अधिकतर क्षेत्रों में सरसों की फसल में अब फूल निकलना प्रारंभ हो चुके हैं। सरसों में जब फूल आना प्रारंभ होते हैं उस समय सरसों में सिंचाई का विशेष ध्यान देना चाहिए। वहीं कुछ उचित खाद उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, सरसों में सिंचाई की बात करें तो आमतौर पर सरसों में तीन से चार सिंचाई की आवश्यकता होती है। सरसों में पहली सिंचाई किसान भाई बुवाई से 25 से 30 दिनों के आसपास करते हैं। वहीं दूसरी सिंचाई फूल आते समय और आखिरी सिंचाई फलियां बनते समय या दाना भराव के समय की जाती है। किसान भाइयों, अगर आपके खेत में फूल निकलना शुरू हो चुके हैं और मिट्टी में अभी हल्की नमी है तो आप सरसों में सिंचाई ना करें। जब आपके खेत में 30 से 40 प्रतिशत फूल आ जाए उस समय आप सरसों में सिंचाई कर सकते हैं। इसके अलावा जब सरसों में फूल निकलना शुरू हो जाते हैं उस समय सरसों में किसी भी प्रकार से यूरिया की ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। आपके खेत में अगर फूल निकलना प्रारंभ हो चुके हैं, लगभग 30 से 40 प्रतिशत तक फूल आ चुके हैं, तो आप उस समय यूरिया का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इसमें मौजूद नाइट्रोजन एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ाती है। इस समय पौधे को किसी भी प्रकार से ग्रोथ की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप इस समय यूरिया डालते हैं तो पौधे की हाइट ज़्यादा होती है, फल फूलों का विकास कम होता है, इसलिए आप इस समय यूरिया का प्रयोग ना करें। किसान भाइयों, सरसों में जब फूल निकलना शुरू हो जाते हैं उस समय आप सल्फर दानेदार का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, सरसों एक तेल वर्गीय फसल है और सरसों में सल्फर की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, इसलिए आप फूल निकलते समय सल्फर दानेदार का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे सरसों की ग्रोथ भी बढ़ेगी और सरसों में तेल की मात्रा भी बढ़ेगी। इन सब के अलावा कुछ बातें हैं जिनका भी आपको ध्यान रखना चाहिए जिससे कि आप सरसों की पैदावार आसानी से बढ़ा सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी छोटी सी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद। जय किसान।